सभी भक्तों को श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव, ओम नमः शिवाय। तो जैसा कि हम आपको इस सीरीज़ में बता रहे हैं ग्यारह रुद्रों का उपाय, और आज हम आपको दसवें रुद्र का नाम बताएंगे, दसवें रुद्र का उपाय बताएंगे। जिनको दूसरी संतान प्राप्त करनी है, फिर कितने भी वर्ष क्यों ना बीत गए हो, पैंतीस वर्ष, चालीस वर्ष या फिर पैंतालीस वर्ष, या फिर उनको बीत गए हो लगभग बीस से तीस वर्ष, फिर भी उनको निश्चित रूप से संतान प्राप्ति हो सकती है। ये पूरी प्लेलिस्ट आपको हमारे चैनल पर मिल जाएगी। तो सबसे पहले हम आपको बताते हैं दसवें रुद्र का नाम, जिनका नाम है चंड। हिंदी में इनको कहा जाता है दसवें रुद्र को चंड, जिनको चंड कहा जाता है, चंद, चंड रुद्र या फिर चंड महादेव के नाम से जाना जाता है। तो आपको वही करना है जो आपने पिछले नौ सोमवार में किया है। बेलपत्री के वृक्ष के नीचे छोटा सा कुंड बनाकर उसमें जल डालकर एक दीपक प्रज्वलित करके थोड़ा सा खीर का प्रसाद बनाकर इस कुंड को चंड का नाम देकर इसमें से जल निकालना है। जब जल आप कुंड में डालोगे तो निश्चित रूप से जल गंदा होगा, पर जब जल ठहर जाएगा तो मिट्टी सारी नीचे बैठ जाएगा, कचरा नीचे बैठ जाएगा, ऊपर जो होगा वो केवल और केवल स्वच्छ जल होगा। उसमें से आपको तीन बार आचमन कर लेना है, जो भी उपाय कर रहा है, और अपने साथी के लिए, पति कर रहे हैं तो पत्नी के लिए, पत्नी कर रहे हैं तो पति के लिए तीन बार जल और निकाल ले, आचमन कर ले, यानी कि उस जल को पी ले चंड महादेव या चंड रुद्र के नाम से। और फिर जो खीर का प्रसाद आपने बनाया है रात्रि को सोते समय, उस खीर का आपको सेवन करना है, पति और पत्नी दोनों को। यदि कोई माता बहन ये उपाय कर रही है और दसवें रुद्र तक पहुंच चुकी है तो मेरा विश्वास है कि उनको अभी तक दूसरी संतान और दूसरी दूसरी संतान की खुशखबरी मिल गई होगी, उनका गर्भ ठहर गया होगा और वह पूरे ग्यारह रुद्र का उपाय करने वाले हैं। अब अगले वीडियो में ग्यारहवें और अंतिम रुद्र का हम आपको उपाय बताएंगे। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, अधिक से अधिक लोगों के पास में ये दसवें रुद्र का उपाय शेयर करें। सभी भक्तों को हर हर महादेव।